चलो बच्चा अभी हम स्टार्ट कर रहा है इलास्टेशन नंबर 11 इलास्टेशन नंबर जो 11 है वो आल टाइप ओफ ट्रांजिक्शन है जिसको हम बोल सकते हैं मिक्स टाइप ओफ ट्रांजिक्शन यहां ध्यान से एक-एक पॉइंट समझना तो सारे कंसेप्ट रिवाइज हो जाएंगे बच्चा शुरू करते हैं सबसे पहले डिया हुआ है रेकॉर्ड दा फॉल्वाइं ट्रांजिक्शन in the Journal of Shree Ohm Chart Traders तो first of all बच्चा यहां लिखेंगे ナagh इंट्री इन दा बुक्स ओफ ओम कार ट्रीडर्स तो यहां पर आपको सबसे पहले लिखना होगा जनल इंट्री इंट्री इन दा बुक्स ओफ ओम कार ट्रेडर्स जहां पर दिया हुआ है 2014 October 1st तो हम भी इतना पहले लिख लेते है 2014, October 1st, तो ये हो जाएगा, first of all पहला ट्रांजिक्चिन लिखना शुरू करते है, तो यहां बच्चा ध्यान में रखने वाली बात बहुत important है, जो आप बोलोगे cash asset है, दूसरी important बात furniture भी asset है, stock भी asset है, लेकिन 8% जो loan है वो liability है, तो asset always business में जब owner लेके आता है, तो debit होता है, liability कुछ भी लेके आएंगे, तो credit होगा, अभी बच्चा और एक important बात जो मैं पहले लिखता हूँ, तो ज्यादा समझ में आएगा, तो पहले आप लिखोगे cash account, debit करोगे, यहां bracket में कितना लिखेंगे, तो आप बोलोगे इसे bracket लिखना ही क्यों है, तो बच्चा यह तो main point है, 40,000 owner लेके आया, plus वो loan लेके आया हुआ है, किसकी? तो प्रगना की loan लेके आया हुआ है, उन्होंने प्रगना से 20,000 as a rupees loan ली हुई है, तो आप बोलोगे total cash कितना हो जाएगा, 20 plus 40, owner खुद लेके आया 40,000, और 20,000 लेके आया है as a loan, जो बच्चा यहां पर ध्यान नहीं रखेगा, उनकी mark confirm जाएंगे, यह एक पहली गलती हो सकती है, तो cash account debit 60,000, इसके बाद आप बोलोगे sir furniture account, यहां पर लिखेंगे furniture account debit, तो वो कितना लिखेंगे, 10,000, इसके बाद आप बोलोगे stock account, debit जो होगा कितना, 8,000, and capital account, account, and इसके बाद लिखोगे, क्या है 8% loan account, या प्रगना उस loan account, clear है, first of all आपको यहां से लिखना पड़ेगा, प्रगना लोन है, वो 20,000 है, तो first of all आप लिखोगे 60, plus 10, plus 8, तो आप बोलोगे 78,000, 78,000 में से आप बोलोगे 20,000 माइनस करोगे, तो आप बोलोगे 58,000, तो 58,000 as a capital हम लिखेंगे, तो आपको capital लिखना पड़ेगा, फिर से एक बार बोल रहा हूँ, जो बच्चे को समझ में नहीं आया, ध्यान से समझना, total कितना लिखना है, total of debit side, minus प्रगनास लोन, जो आपको मिलेगा, वो minus करके amount, उसको हम capital consider करेंगे, ध्यान में रहेगा बच्चा, तो ये point थोड़ा important था, जो important मुझे लगता है, वो cash वाल है, जो गलती होगी, तो उतनी होगी, बाखी तो आपको problem नहीं होगी, चलो बच्चा, second point जो शुरू करते हैं, at the time of integration of a shop, paid for ice cream and the other expense of 3,500, तो बच्चा, आपको पता है, जबी भी हम नया कुछ शुरू करते हैं, तो हम ice cream party या चोटा सा integration रखते हैं, या इसमें जो होगा है, वो चोटा मोटा expense है, देखो, 3,500 है, जो उन्होंने लिखा भी है, ice cream and other expense, सबका मिलाके उनका हो रहा है, 3,500, तो हम ice cream expense नहीं लिख सकते, क्या लिखेंगे, sundry expense, क्या लिखेंगे बच्चा, sundry expense, sundry expense का मतलब है, छोटे, मोटे expense, तो आपको वो ध्यान में रखना है, जिसके expense छोटे, मोटे नहीं होते, छोटे expense होते है, जिसको हम अलग-अलग करके नहीं लिखेंगे, combine करके sundry expense का नाम दे देंगे, तो आप बोलोगे, सर, sundry expense बोल रहे हो, तो expense है, तो sundry account, sundry expense account debit करेंगे, और आप बोलोगे, cash account, business में cash जा रहा है, तो वो credit होगा, कितना होगा, तो आप बोलोगे, 3,500, 3,500, इसके साथ बच्चा, हमारा दूसरा point भी खतम, तीसरे point पे आगे बढ़ते हैं, open a bank account with the bank of Baroda, by the depositing of 25,000 in cash, तो बच्चा, सबसे पहले, ये समझो, business में से cash आ रहा है, या जा रहा है, तो आप बोलोगे, sir, business में से cash जा रहा है, और bank में deposit हो रहा है, तो bank में से deposit हो रहा है, तो business में से cash जा रहा है, तो cash account credit होगा, debit क्या होगा, bank account debit होगा, तो बच्चा लिखना शुरू करते हैं, तो यहां पे simple सा point है, तो आप लिखोगे bank account, debit and cash account, credit logic बहुत simple है, business ने अपने bank account में deposit करवा है, तो उनका bank balance बढ़ेगा तो real के rule के इसाब से क्या होगा, debit what comes in, तो bank के पास पैसा bank balance बढ़ा हुआ है तो bank account debit होगा and cash account credit होगा, इसमें एक और logic भी लगा सकते है, लेकिन उसमें confusion create होगा तो यह logic से आपका काम हो जाएगा, तो वो simple सा point याद रखना है, आप बोलोगे sir कितने पैसे deposit करवा है तो 25,000 हमने deposit करवा हुए है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 25, यहाँ पे लिखेंगे 25, यहाँ पे लिखेंगे 25 यह third number का transaction था, fourth number का transaction बचा, यहाँ आपको pause करके लिखना है, तो लिख सकते हो, तो आपको clear हो जाएगा fourth number का transaction कुछ इस तरह है, electronic weight machine purchase for the 4000, अभी यह electronic machine जो है, वो एक साल नहीं, एक साल से ज्यादा चलने वाला है, तो यह हमारे लिए asset होगा जबी भी आपको एक ध्याद में रखना है, electronic weight machine आप purchase कर ले हो, तो उसको dead stock बोलेंगे, क्या बोलेंगे, dead stock, ध्याद में रहेगा बच्चा, जबी भी electronic, जैसे हमने वो अभी sundry expense लिखा था, same way यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा, dead stock account debit, और credit क्या होगा, purchase किया है, payment हो तो आप बोलोगे, cash account credit हो, तो आप बोलोगे, dead stock account debit होगा, and आप बोलोगे, cash account credit होगा, कितनी amount लिखेंगे बच्चा, तो आप बोलोगे, 4000, 4000, इसके साथ बच्चा, आमारा 4th number का खटम, आगे चलते है, 5th, machine of rupees 5000 is purchased from now car traders and paid machine installation charges, Rs.500, तब भी आपको बोला हुआ है, कि हमने total हमारा machine कितने का होगा, 5,500, जिसमें बच्चा, आपको वो समझना है, 5000 का जाद था, वो नवका traders को हमें pay करना बागी है, जबकि यहां पर word कैसे लिखा हुआ है, paid machine installation charges, Rs.500, तो इसका मतलब यह हुआ, कि हमने machine installation के जो भी charges थे, वो हमने pay कर दिया है, तो entry कैसे होगी, वो बच्चा ध्यान से समझना, यह बहुत important, मुझे तो यह fourth वाला भी important लगता है, यह भी important लगता है, और यहां step, यह 3 step तो मुझे बहुत important लगता है, यहां पर एक ही कलती बच्चे से होगी, जो ध्यान में नहीं रख होगा, तो आप बोलोगे sir cash कितने से credit होगा, तो आप बोलोगे sir installation charges जो है, उतने से credit होगा, तो उन installation charges है 500, 5000 नौका traders को pay करने बाकी है, total machinery के value हो जाएगी 5500, जब भी आप बोलोगे asset के related जो भी expense होगे, वो asset में debit होते है, उसको अलग expense करके हम नहीं दिखा दे, क्योंकि यह capital expenditure है, दूसरे वर में बोलो तो simply जब भी भी हम asset purchase करेंगे, तो asset में सारे expense include करके ही लिखेंगे, हम installation charges अलग से दिखाएंगे, नहीं, जो ध्यान में रखना है बच्चा, तो यह था बच्चा 5th number का, इसके बाद आगे चलते है, हमारा 8th number का transaction, जो दिया कुछ इस तरह है, goods of Rs. 10,000, where our purchase from Shivan traders at 10% trade discount and 50 paid for carriage, उच्चा, यहां पर बहुत simple सी बात है, दो transaction है, हम अलग-अलग करके लिखेंगे, तो confusion ना है, तो यह 6th number का नहीं है, 8 number का है, तो आप बोलोगे, sir, हमने goods purchase किये, तो purchase account debit करेंगे, और यह transaction credit है, क्योंकि हमने क्या लिखा हुआ है, Shivan Brothers करके लि लिखेंगे, Shivan Traders account credit कर देंगे, कितने से, तो आप बोलोगे, sir, हम लिखेंगे, 10,000 का 10% निकालोगे, तो 9,000 हो जाएगा, तो यहां पे 9,000, यहां पे 9,000, उसके बात, बच्चा, दूसरे में हम क्या लिखेंगे, यह A है, यह B है, तो B वाले पार्ट में हम क्या से, आपको वो ध्यान में रखना है, हम Installation Charges, जो आपने बोलोगे, sir, Installation नहीं, आपने carriage जो amount pay की है, उससे पैसे आएंगी या जाएंगे, तो आप बोलोगे, sir, carriage जब भी पे करते है, तो cash जाता है, क्योंकि paid करते है, तो आप बोलोगे, sir, carriage expense account debit, या carriage लिखो तो भी चलेग carriage account debit, and cash account credit, कितना लिखेंगे, तो आप बोलोगे, sir, ये जो हम लिखेंगे, वो कितने से, 500 से हम करेंगे, एंट्री, और इसके साथ, बच्चा, हमारा ये point खतम, 8 number का transaction खतम हो जाएगा, तो proper बच्चा, इतने पहले लिख लो, pause करके, तो clear हो जाए, उसके बाद हम चालू कर है, 10th number का, चलो बच्चा, 10th number का transaction, house rent paid 7,000, and life insurance of 1200 paid by check, तो बच्चा, आप बोलोगे, sir, simple सी बात है, house rent, वो personal expense है, owner का personal expense, and life insurance दिया हुआ है, वो भी personal account है, personal expense है, तो drawing account क्या हो जाएगा, debit, क्या हो जाएगा, debit, तो बच्चा, हम यहाँ पे लिखेंगे, 10th number में, transaction में, drawing account debit हो जाएगा, और credit क्या होगा, क्योंकि पैसे जा रहे, तो bank account credit हो जाएगा, आप बोलोगे, sir, कितनी amount से, तो total 7,000 plus 1200, तो आप बोलोगे, sir, 8200 debit होगा, 8200 credit होगा, ध्यान में रखना बच्चा, इसको individual नहीं लेख सकते, हम total करके drawing account debit करेंगे, और bank account credit होगा, इसके बाद बच्चा 12 number का point जिसमें दिया हुआ है, goods of 5,000 sold to a cash trader, at 10% trade discount, 10% cash discount will be allowed if due paid in 10 days, तो समझना बच्चा, यहां पे आकास trader, suppose, 10 days के अंदर अंदर payment करता है, तो उनको cash discount का benefit होगा, तो यह general, मतलब यह point पे number, मतलब date number 12 पे उनको cash discount मिलेगा, नहीं, तो ध्यान वो रखना है, goods of 5,000 बोला हुआ है, उसका 10% हमें, क्या करना पड़ेगा, काटना पड़ेगा, क्योंकि वो trade discount उनको मिलेगा, लेकिन cash discount अभी मिलेगा, नहीं, क्योंकि अभी payment हुआ नहीं है, आकाश, trader account, debit होगा, और credit होगा, sales account, कितना लिखेंगे, 4500, 4500, तो बच्चा यह ध्यान में रखना, जब भी वो payment करेंगे, तब जाके उनको benefit मिलेगा, चलो, तो आगे चलता है, तो अभी दिया हुआ है, 15 number का, आकाश, trader, paid half of the amount by check for the transition dated 12, आप देखो कि 12 number का, जो मतलब date पे transition हुआ है, उन्होंने 15 date पे ही payment किया है, 10 days के अंदर-अंदर दिया हुआ है, तो उनको discount मिलेगा, कौन सा discount मिलेगा, अभी आप में discount जो मिलेगा, वो cash discount मिलेगा, तो अभी पहले, first of all, बच्चा, यहाँ समझ के करना है, यह जो है 15 है, तो आप बोलोगे, sir, यहाँ पे जो ध्यान में रखना है, वो 12 है, उसका आधा, क्योंकि half amount बोला हुआ है, तो आप बोलोगे, sir, यह 4500 है, उसको divide by 2 करोगे, तो 2250 होगा, समझ में आरा है, बच्चा, 2250 का, आप बोलोगे, 10% करोगे, तो कितना हो जाएगा, तो आप बोलोगे, sir, 10% करोगे, 225, तो यह 5, यहाँ पे हो जाएगा, 402, तो बच्चा, यहाँ पे ध्यान में रखना है, क्योंकि आकास trader हमें चेक दे रहा है, तो simple bank account क्या हो जाएगा, तो आप बोलोगे, sir, bank account debit होगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे, bank account क्योंकि पैसे आ रहे है, तो bank account debit होगा, आप बोलोगे, sir, discount account debit होगा, एंड आप बोलोगे, किस ने दिय है, तो आकाश trader ने दिय हुए, तो यहाँ उनका account रैइट हो जाएगा, कितने पैसे लेने थे, तो आप बोलोगी से 2250 उसमें से उन्होंने कितने दिये 2045 और कितने कम दिये क्योंकि यह discount है इसलिए 225 रुपीस कम दिये आप बोलोगी से discount account क्यों debit होगा क्योंकि हमने उनको discount दिया हुआ है तो हमारे लिए यह discount क्या होगा expense होगा क्या होगा बच्चा expense होगा इसलिए यह debit होगा ध्यान में रखना छोटे छोटे पॉइंट बहुत ही important है ध्यान से करोगे तो clear हो जाएगा तो बच्चा यह point था आप बोलोगी सर 15 number का 18 number की transaction में क्या बोला हुआ है आकास टेडर एज रिटन बैक गूट्स ऑफ रुपीज 700 तो उन्होंने बोला कि 700 का गूट्स आकास ने क्या किया रिटन किया हुआ है तो आप बोलोगी सर इसका मतलब sales return हुआ क्या हुआ sales return तो हम यहाँ पे 15 था अभी आगे लिखेंगे 18 sales return account क्या हो जाएगा debit तो आप बोलोगी सर कैसे sales always क्या होता है बच्चा credit तो sales return क्या होगा debit sales return account debit होगा और यहाँ पे आप क्या लिखोगे आकाश trader कितने पैसे उन्होंने return किये goods 700 के clear है बच्चा तो यह 700 खतम हुआ उसके बाद 20 में 2000 goods withdraw for bank of baroda from shop expense shop expense के लिए मुझे यह transaction always बहुत important लगता है 90% बच्चे जल्दी जल्दी में गलती कर देते bank में से withdraw किये किसके purpose के लिए business purpose के लिए business expense के लिए तो आप बोलोगे sir expense हुआ नहीं है हुने वाला है उसके लिए जो हमने expense किये हमने उसके लिए withdraw किया हुआ है तो business में cash आ रहा है और bank balance कम हो रहा है अब भी हमने expense किये नहीं है तो आप बोलोगे sir इसका मतलब यह हुआ कि हमें ध्यान वो रखना है कि business में cash आ रहा है तो cash account debit होगा and bank account credit होगा नहीं कि यहां पे कोई expense debit होगा ध्यान में रखना business में cash आ रहा है तो आप बोलोगे sir यह था 20 number का transaction यहां पे आप लिखोगे cash account debit business में cash आ रहा है और credit क्या होगा bank account और यहां पे हम लिखेंगे कितने पैसे आ रहा है तो आप बोलोगे sir यहां से हमने withdraw किया है 2000 bank में से withdraw किया है तो 2000 आएगा बच्चा यहां ध्यान रखना बहुत ही important point है जो आपको focus करना पड़ेगा यहां business के लिए expense करने वाले है expense अभी वहा नहीं है expense होगा तो हम क्या करेंगे तो आप बोलोगे sir simple way में expense account debit करेंगे जब expense करेंगे तब clear है बच्चा वो ध्यान में रखना वो गल्ती नहीं होनी च आगे चलता है goods of Rs.6,000 purchase from armor traders 10% trade discount 5% cash discount half amount is to be paid in cash तो बच्चा शान्ती से calculation part समझना तो बहुत जल्दी हो जाएगा तो आप बोलोगे sir यहां पे जो है 21 total कितनी is की calculation अच्छी तरह लिखनी पड़ेगी total 6,000 का goods था जहां पे बोला हुआ है कि 10% trade discount तो आपको देना है तो 600 हमने कर दिया तो 5,400 हमें उनको payment करना था इसमें से बोला हुआ हाफ amount पे आपको discount किया हुआ है तो यहां पे हम बोलेंगे 2700 और यहां पे हम 2700 2700 का आपको बोला गया है 5% cash discount देना है तो आप इसका 5% न 2700 मतलब 135 क्लियर है 135 और यहां पे minus 2565 यह amount हम paid करेंगे amount paid और इतनी amount हमारी due है समझ में आ रहा है बच्चा तो simple सा point है इसको हम proper तरीके से लिखते है तो आप बोलोगे sir यहां पे ध्यान क्या रखना है तो अभी देखना बच्चा entry कैसे करना है तो आप बोलोगे sir यहां पे अमर 트אש還मट डिया हुआ है तो पहले कम purchase करेंगे purchase account debit किया इसके बाद आप बोलोगे sir अमर ट्रेडर account credit करेंगे इसके बाद आप बोलोगे sir payment half cash हुआ हाफ पैमेंट हुआ हुआ थिकृम से हुआ है तो cash थेstars percष यहा होगा credit हो जाएगा और दूसरा account हम बोलेंगे discount, receive account, credit हो जाएगा कैसे अभी समझते हैं, यहां से वो समझना purchase हमने कितने goods का किया है 5400, तो पहले तो वो लिखती है, उसमें से आप बोलोगे 2700 अभी pay करना बाकी है, तो आधा transaction, credit transaction है तो 2700 यहां पे आ जाएगा, दूसरा हम लिखेंगे cash कितना payment हुआ तो 25, यहां पे लिखेंगे 2565 और कितना कम payment करना पड़ेगा तो 135 वो अमारे लिए क्या हो जाएगा, discount receive हो जाएगा इसके साथ बच्चा हमारा यह point खतम, बहुत ही important transaction मैं बोलूँगा यह बहुत ही आता है, ध्यान से करना, थोड़ा मैं रप कर रहा हूँ आप पहले ही proper लिख दे, उसके बाद हम आगे चलते हैं चलबच्चा, 24 अबर का transaction जिसमें दिया हुआ goods of 4th रूपीस 500 is donated to महिला फिकाश ग्रूब तो आप बोलोगे सर, यह type का charity हुआ, तो charity account या donation account हम debit करेंगे और business में से goods जा रहा है, तो purchase account क्या होगा, credit आप बोलोगे सर, other than sales जाएगा, तो always purchase account credit होता है तो आप बोलोगे सर, लिखते हैं सबसे पहले, यहाँ पे transaction जो number 24 है donation account, debit and credit क्या होगा, purchase account तो आप बोलोगे सर, amount आजाएगी 500 and 500 इसके साथ बच्चा, 24th number का transaction खतम 25th में दिया हुआ, goods of rupees 150 is distributed as a free sample आपने free sample के तोर पे दिया हुआ, लोगों से पैसे नहीं लिये लेकिन ध्यान में रखना, आपको यह goods purchase करने में पैसे लगे हुए आपको goods free sample मिले तो non economic transaction, क्या होगा बच्चा, non economic transaction जब भी goods हमें free sample मिले तब, लेकिन आप लोगों में free sample तरिके से बेच रहे हो तो हमारे लिए यह advertisement expense होगा, क्या होगा बच्चा, advertisement expense होगा तो यहां पर हम सबसे पहले लिखेंगे 25th में advertisement account debit and goods business में जा रहा है other than sales तो purchase account credit होगा, तो आप बोलोगे सर यह sample 150 के हमने distribute किये जो हमारी cost में consider करेंगे तो advertisement expense में आएगा इसके बात बच्चा DIY 26, an order is issue to vikas agency for goods of 3000, order is issue आप बोलोगे सर यह order issue होआ है, order dispatch भी नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ, order खाली हमें मिला है तो यह transaction क्या होगा, non-economic transaction, क्या होगा बच्चा, non-economic transaction जो ध्यान में रखना है 26 का 28 में बच्चा आगे पढ़ते है, the business owner has a withdraw goods of 2000 and paid tuition fee for the son of 800 from the business तो अभी owner ने दो तरीके से withdraw किया हुआ है, in the form of cash, in the form of goods तो आप बोलोगे सर सिंपल सी बात है, owner कुछ भी अपने personal purpose के लिए करेंगे, तो drawing account debit होगा तो लिखते बच्चा, ये जो transaction number है, वो 28, तो आप बोलोगे सर, drawing account debit होगा and credit क्या करेंगे, तो आप बोलोगे सर, पहले goods किया हुआ है, तो purchase account और दूसरा हम लिखेंगे cash account तो first of all, business owner has withdraw goods of rupees 2000, तो 2000 यहाँ पे लिखेंगे, और दूसरा जो आप बोलोगे सर, यहाँ पे जो लिखना पड़ेगा उन्होंने paid tuition fee की हुई है, 800 तो यहाँ पे 800 टोटल होगा, 2800, तो drawing account debit हो जाएगा, cash account credit होगा और दूसरा यहाँ ध्यान में रखना है, purchase account और आप बोलोगे cash account, इसके साथ यह point भी खतम, आगे चलते है, last point interest of 3 month paid on the loan of pragnah, तो loan of pragnah का interest pay करना है, तो आप बोलोगे सर, पे करेंगे interest business के लिए expense होगा, और cash account credit होगा amount कैसे लानी है, वो हम लिखते हैं, तो पहले लिख देते है, interest account debit, और आप बोलोगे, प्रगना, आप बोलोगे, सर, business में से cash जा रहा है, तो cash account credit हो जाएगा अब ही आप बोलोगे, सर, total हमारी जो value थी, वो 20,000 loan की थी, interest जो उसके बाजू में percentage दिऊ है, first number के transaction में देखो, 8% प्रगनास loan दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे 8 by 100, क्योंकि यह percentage है, और यहाँ पे आप लिखोगे 3 by 12, यह बच्चा ध्यान में रखना, 20,000 हमन first number के transaction में दिया हुआ है, वहाँ से लिया, 8% वहाँ आगे ही दिया हुआ, 8% loan वो लिखा, and 3 by 12 हमने calculation किया, calculation करोगे तो बच्चा 400 आएगा, कितना आएगा, 400, amounts अने direct देख की लिख की हुई है, आप proper करके, check कर लेना, तो answer आ जाएगा, तो बच्चा यह important point था, जो ध्यान transaction जो है, वो proper आपको clear हो जाएंगे, तो आगे बहुत easy रहेगा, तो proper notebook में लिख लो बच्चा, मिलते है next lecture में, नए एक sum के साथ, नए एक point के साथ, बच्चा आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ, तो like, share, subscribe ज़रू करें, मिलेंगे next lecture में, नए एक sum के साथ, और ऐसे ही आपको sum देखना है, तो यहाँ नीचे आपको about section में भी मिल जाएंगे, और description box में भी पूरी link मिल जाएगी, तो आप proper देखिए, और आपके frank के साथ भी share कीजिए,